बच्चे आज हम हिंदी दिवस पाट पढ़ेंगे हिंदी दिवस मेंज हिंदी डे आप जानते हैं de डे टीचर्स डे इंडिपेंडेंस डे रिपब्ली कर सकते हैं कुछ करते हैं और इसके बारे में हम पढेंगे और हुंनी हँं दिवस पार्ट में इस चित्र में ये पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है कि और ये क्या है? एक स्टेज डायाज है और इस स्टेज में एक अध्यापक कुछ स्पीच दे रहा है किसके बारे में दे रहा है? हिंदी दिवस के बारे में वन टीचर is giving a speech about what? हिंदी दिवस, हिंदी डे what he is saying in his speech about हिंदी डे और यहां पर कुछ टीचर बैटे हुए हैं और यहां पर बच्चे भी है बच्चे सुन रहे हैं और किसके बारे में कह रहे हैं अध्यापक हिंदी डे के बारे में करें हैं क्वेश्चन्स देखिए चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहा है चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहे है और अध्यापक और हिंदी दिवस के जो दिन स्टेज और नीचे बच्चे सुन रहे हैं और एक अध्यापक स्पीच दे रहे हैं और स्पीच हिंदी में क्या करते हैं स्पीच को बाशन कहते हैं किसके बारे में बाशन दे रहे हैं अध्यापक हिंदी दिवस के बारे में बाशन दे रहे हैं बाई ओर देख रहा लड़कां किसके बारे में पूछ रहा होगा बाई ओर मींज लेफ्ट और लेफ्ट साइड ऐसा अटन होआ यह लड़कां किसके बारे में पूछ रहा है委 से लेफ्ट साइडील अट्टार नाईना इबॉय देन गुरी इंची अडूत्टुन नाडू इला साइडिक दिरिगी अब्बाई के अद्धांग आटले दन्माटा इद एंदुक पेट्टार इकड़ा नेशी इस्टेज एंदुक जेसारनी तेलीदू मंच पर खड़ा आदमी क्या बोल रहा होगा मंच मींस दिस डैस और डैस में ऐसा खड़ा आदमी हो रही है परसन क्या कह रहा है क्या कह रहा है हिंदी डे के बारे में कह रहा है हिंदी डे के बारे में स्पीच दे रहा है बच्चे हम आज किसके बारे में जानेंगे हिंदी डे के बारे में जानेंगे कब मनाते हैं कैसे मनाते हैं डेखेंगे देखे बच्चे और यह क्या है कन्वजेशन है हम पड़े अमारे त्योहार पार्ट से श्रदा रशीदा दो कन्वजेशन में किसके बारे में बातचित करती हैं बतकम्मा त्योहार के बारे में शारदा से क्यों मनाती हैं कब मनाती है और यह thingy के प्रश्न सिन चला ऊशी प्रकार यहां भी किन लिसन है इसमें कौन-कौन से है सरता जिन कौन-कौन है उसमें रशीदा और शार्दा है इसमने कौन हैं सरिता और разी दोनो सहेलिया जहेलियमस गल्ल्फरेंड्ड्ट्स दोनो रास्ते में मिल्ती है कहां मिल्ती है रास्ते, रास्य मिल्स अंधिवे, अंड़े दारीलो कल्स कुंटर वाले दर यह वर यह रो яд हम। रोजी, सरिता बादचीत करती हुई चलती है इला माट लाट कुंटू माट लाट कुंटू वेल तुंटा रोजी रोजी एम अनन तुंदे दान की सरिता एम चेप तुंदो वेंदा रोजी क्या करती है सरिता से रोजी का डैला क्या है क्या बात है सरिता तुम आज बड़ी कुश हो कहां से आ रही हो क्या बात है सरिता इंके मिशे आलू सरिता आज बड़ी कुश हो अंटे इन्नो वीरो चाल संतोशंगा उन्नावू कासे आ रही हो और एककन चुस्तु नावू अनि रोजी यवर नडिगिन्दी सरिता नडिगिन्दू अपने विद्यालय से कहां से आ रही है सरिता विद्यालय से आ रही है विद्यालय मिन्स स्कूल पाटशाला से आ रही है कौन आ रही है सरिता आ रही है ये कौन कह रही है सरिता कर रही है और किसे कर रही है रोजी से कर रही है कल एक विशेश कारेक्रम है कल एक विशेश कारेक्रम रेपु उक स्पेशल प्रोग्राम उन्दी यन चेप्पिन्दी यवरू सरिता यवर तो चेप्पिन्दी रोजी तो चेप्पिन्दी रेप उक प्रोग्राम उन्दी प्रोग्रां कोरकी अर्रेंज्मेंट्स जरू तुन्नाई, ये इंडियानों तेलिया दन्माटा रोजी की, अपड़ु सरिता चप्तुन्नाई, रोजी, अच्छा, तो तुम्हारे स्कूल मेवी हिंदी दिवस मनाये जराहे, हाँ, हाँ, मी स्कूल लोगुडा, हिंदी दिवस सांटे हिंदी डे सेलेब्रेट चेस्तुनारा, अनी, रोजी, ये वर्त वाडिकिंदी, सारिता वाडिकिंदनन माटा, अपड़ सारिता यह मेंदू, हाँ, कल, 14 सितंबर है ना, इसीलिये तो मैं तुम्हे, बुला रहीती, मुझेबी गीत सिखादोना, आँ, अउनु रेप अन्दू, 14 सेप्टेंबर गदा, अन्दू कने, निन्नू, पिल्लिस्तुनानू, एंद surfy चाले, हाँ, नुबह नाको, पाटन एरपिछाले, अनि, अन्दे कन्ड़ मानू, हिंदी डे, टीचर्स्ट्रे, चिल्डेंस्ट्रे, इल्णानhora, अन्दी डाइम, प्रोग्रम्स च अडूतु अपोट रोजी अन्म अन्न दन्म अडे वन्न दे टीक है मैं तुम्हे सुनाती हूँ अवन अवनो करक्टे नेन्नी को नेरपिस्तानू ध्यान से सुनो और सीकलो चाला कांसेट्रेशन तोटी वीनो नेचको अने रोजी जबतुन हिंदी सीको हिंदी बोलो हिंदी को अपनावो आवो सब मिलकर गावो हिंदी दिवस मनावो पाट नेर्पी मन अड़िगी इंदिक सरिता रोज इनी पड़े मन नेर्पी चिंदी हिंदी सीखो, हिंदी बोलो, हिंदी को अपनाओ, आवो सब मिलकर गाओ, हिंदी दिवस मनाओ हिंदी दिवस 14 सितंबर को ही, क्यो मनाते हैं, हिंदी डेनी, ओल्ली 14 सेप्टेंबर रोजु, एंदुक जर्प कुणडां, वाई वी आर सेलेब्रेटिंग ओल्ली 14 सेप्टेंबर, अनी कोश्चन आड़िएंदी, एवरु सरिता एदोको reason उट्टेंग, अधे रोज एंदुर जर्प को वाली आँटे, आदे रोज सर्वेपेल्ली राधा क्रिश्नंगारी वर्त लेंदु, आदे विदेंग, हिंदी डे जर्प कोडा, इकड़को reason उट्टेंग, एंदुक अधे रोज जर्प को वालानी, सरिताडु तु सम्विधान में हिंदी राधबाशा के रूप में अपनाई गई, अपर रोज एंटुंदी मा टीचर गार चेप्पायरू, 14 सेप्टेंबर 1949 लो, सम्विधान अटेंटी constitution, constitution लो, हिंदी नी, अफीशल लाइंग्वेज लो, अफीशल लाइंग्वेज लाग, दान्नी, ऐडेंट्पाय चेशारू, वाण्टेंपडू 14 सेप्टेंबर 1949 नूंच, काबटी 1949 नूंची गूड, सेप्टेंबर 14 नी, ए डेगग जर्प कुंटनारू, हिंदी डेग constitution लो, हिंदी नी, अफीशल लाइंग्वेज गा, अइडेंट्पाय जेशारू, काबटी, रोज नूंची रोज वरकी गूड, 14 सेप्टेंबर नी, हिंदी डेगा, जर्प कुंटनारू, पड़, सरिता यम अन्चुड, सरिता, समझ गई, इसलिए, हार साल, इस दिन, हिंद डेगा, जर्प कुंटारू, लेकिन हिंदी को ही देशकी राजबास, क्यों चुना गया, काने हिंदी नी, मात्र में, एंदुको, अफिशल लाइंग्वेज गा, सेलेक्ट चेसियारू, क्यों चुनली, आचुना गया, एंदुक, सेलेक्ट चे बड़िन दी, अफिशल माटलाडा निकी इए लैंग्वेजेस लो माटलाड कुंटर आ लैंग्वेज एंटी हिंदी लैंग्वेज का पट्टि दानी राध भाषानी अंटर अला राध भाषानी पिल्वोच रोजी क्योंकि हिंदी बोलने वाले अमारे देश में सबसे अधिक है एंदुकु अधे लैंग्वेज निसेलेक्ट चेस कुणनार वाण्टे इंदी माटलाडे वाललु मनदेशम लो अन्नी बाषर माटलाडे वालकान्ना एक्को मन्दी उन्नारू लेकिन तुम्बी थो बतावो तुम बाषर में क्या कहेगी अंधिक एमर नू चेप्पू नी बाषर में जप्पान्नो स्पीच नी स्पीच लो मरे यें चेप्तावनू वानाडी इंदी अपड़ु सरितायम अंदी तोस नो अभिनाई करते हुए बताती है अभिनाई एंटे एंटी आक्षन अभिनाई एंटाय एला एक्षन चेप्टू पुडा विन्यू उने नेम चेप्तावनू अनी सारिता एंजेसिंदी स्पीच येला इस्थारो नेच्च कुंदी गदा रोजी देगरा है ते सारिता एला स्पीच इसंदो एला चेप तुन नर्माटा एक्षन है कटोंदी सारिता एकड़ा सारिता पिलल अंदर मोंडो टीचरस मोंडो हिंदी डेगुरिंची स्पीच इसंदर माटा किसके बारे में स्पीच दे रही हैं हिंदी के बारे में स्पीच दे रही हैं किसके सामने बच्चों के सामने और अध्यापकों के सामने किसके बारे में करती है हिंदी दिवस के बारे में करती है और कौन सिखाई यह बाशन रोजी उसकी सहली रोजी सिखाई एवर निर्पिच्चारी स्पीच नी इमेकी रोजी निर्पिच्च नी गावट्टी स्पीच इसन्दान माटा यहला इसन्दु स्पीच चुडू तो प्रदानाध्यापक जी एवं गुरुजनो प्रदानाध्यापक मेंस हेड्मास्टर नेक्स्ट गुरुजनो मेंस अल्टीच्च सहपाटियो मेंस माइडिया स्टुडेंट्स आप सबको हिंदी दिवस की हातिक शुपकाम नाए पस्ट शी इस विशिंग पर वाट हिंदी डे हिंदी डे गुरिंचा में अंदर की मुंदुगा फस्ट अफल आपी हिंदी डे अंचे पिंदन माटा हातिक शुपकाम नाए means विश्व हैपी हिंदी डे अंदर की मुंदुगा पिंदन माटा हिंदी हमारे देश की रादबाशा है हिंदी किसकी देशवाशा है हमारे देश की भारत देश की राज़बाशा क्या है हिंदी है यंचे पिंदन माढ़ा इवान् level देगर नेच्च कोंदी में रोजी देगर नेच्च कोंदे इसं सीखना हमारे लिए बहुत जरूरी है इसे सीखना, इसे आंटेंटी देनी नेच कोडम, मना की चाला अउसरम, देनी नेच कोडम, हिंदी नेच कोडम, इसे आंटेंटी हिंदी सीखना, अमारे लिए बहुत जरूरी है, हिंदी नेच कोडम, मना अंदरिकी चाला अउसरम, अनि सरिता तना स्पीच लो, चेप्तन नम स्पीच लो, सरिता ने बाषन में आवर क्या-क्या कहा होगा, इंक उपवयल, नूँव इम्याजनेशन चेयाल, मीर चेयाल, एमने इंक सरिता इंकें चेप्पुँंटुंदी, इंकें चेप्पुंट अच्चु, रोजी एदेते विश्यालों सरिताक चेप्पिन्दो, आ वि हिंदी क्यों रादबाशा के इस रूप में चुना लिया, और इसके बारे में बताई, और कब से शुरू हुआ, रादबाशा के रूप में कब लिया गया, और कब से शुरू हुआ है किस तारिक से किस साल से बताए गया और ये विशेयों के बारे में continue कहती है इसमें अपनी बाशन में सरिता ने बाशन में क्या क्या कहा होगा और हिंदी के बारे में और हिंदी राद बाशा के रूप में क्यों छिना गिया और हिंदी दिवस कपसे मनाये जा रहे हैं एन विशेयों के बारे में सरिता कहा होगा एकड़ा सहेलिया नेक्स्ट बाद्चित कुष नेक्स्ट विद्ध्यालै अंडर्लेंड या करना है अंडर्लेंड करना है और विशेश कार्यक्रम विशेश सप्रेट अंडर्यक्रम और ये सप्रेट सप्रेट लिखना है नेक्स्ट तैयारी तैयारी मिंस अरेंजमेंट नेक्स्ट स्कूल हिंदी दिवस हार्डवर्ट से अंडरलेंड करो पेंसिल से और चावदा सितंबर नेक्स्ट ध्यान ध्यान सीखो सीखो means learn नेच्गोन माटा अध्यापक सम्विधान सम्विधान means constitution राजबाशा रूप नेक्स्ट हर साल हर साल सेम वर्ड गंबाइन वर्ड हर साल गंबाइन रायली नेक्स्ट अधिक अधिक वर्ड नेक्स्ट भाशन मेंस वाट स्पीच अभिने मेंस अच्छ प्रदान अध्यापक मेंस हर्ड गंबाइन वर्ड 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 गंबा लुप के आपको नोट बुक में लिखना और लेसं का नाम लिखना कटिन शब्द कटिन शर्ण लगाना और ये शब्द नोट बुक में टीक तरह से सुन्दार लिखावट में लिखना है और कल और नेक्सरी क्लास में मैं क्वेशन्स पुछती हूं और इस पार्ट के बारे में आप सीखना है यह कैसा पार्ट है कन्वेशन पार्ट है और इसमें सरिता और रोजी दोनों सहे लिया है और रास्ता में मिलती है और रोजी हिंदी डे के बारे में सरिता को बताती है और हिंदी का दिवसकब बनाया जाता है 14 सितंबर और क्यों मनाया जाता है 1949 सितंबर 14 सितंबर से हिंदी भाषा को राजभाषा के रूप में अपनाये गया और जब से आप तक 14 सितंबर को हिंदी डे के बना रहे हैं और हिंदी के दिन हम क्या करते हैं पाटशारा में हिंदी के बहानदा की बारे में बात करते हैं और कुछ लगाते हैं और हिंदी का इंपोर्टेंस क्या है और उसके बार में कवीता सुनाते हैं बच्चे कुछ कारेक्रम सुना करते हैं और स्पीचेस देते हैं और इसे तरह तरह के कारेग्रम करते हैं और अरेंज करते हैं और इस पार्ट से आपको मालम हो आगी और 14 सितंबर क्या है और किसके लिए हिंदी डिवस मनाई जा क्यों हुआ हिंदी को ही सेलेक्ट किया क्योंकि हिंदी बोलने वाले देश में अधिक लोग हैं हिंदी बोलने वाले लोग देश में अधिक हैं इसलिए हिंदी को ही सेलेक्ट किया कि अच्छे बच्चे नेक्स्टर क्लास में हम फिर मिलेंगे